नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Apple iPhone thirteen mini versus Apple iPhone twelve Pro Max का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो iPhone thirteen mini में पाँच पॉइंट एक आठ इंच जबकि iPhone twelve Pro Max में छह पॉइंट तीन तीन इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो iPhone thirteen mini में दो पॉइंट पाँच तीन इंच जबकि iPhone twelve Pro Max में तीन पॉइंट ज़ीरो सात इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो iPhone thirteen mini में ज़ीरो पॉइंट तीन इंच जबकि iPhone twelve Pro Max में ज़ीरो पॉइंट दो नौ इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। अब बात करते हैं वेट की तो iPhone thirteen mini में एक सौ चालीस ग्राम्स जबकि iPhone twelve Pro Max में दो सौ छब्बीस ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि iPhone thirteen mini से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही ओलेड की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही उन्नीस दशमलव पाँच रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो iPhone thirteen mini में पाँच पॉइंट चार इंचेस जबकि iPhone twelve Pro Max में छह पॉइंट सात इंचेस मिलती है। Display resolution iPhone thirteen mini में ten eighty by two thousand three hundred forty और iPhone twelve Pro Max में twelve eighty four by two thousand seven hundred seventy eight मिलता है। Screen to body ratio iPhone thirteen mini में चौरासी दशमलव छह प्रतिशत जबकि iPhone twelve Pro Max में सतासी दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो iPhone thirteen mini में चार सौ सतहत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि iPhone twelve Pro Max में चार सौ सत्तावन पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो iPhone thirteen mini में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera देखने को मिलता है। और iPhone twelve Pro Max की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, telephoto camera, ultra wide angle camera देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो iPhone thirteen mini में ग्यारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और iPhone twelve Pro Max की बात करें तो उसमें बारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो iPhone thirteen mini में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और iPhone twelve Pro Max में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आठ डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू दोनों फ़ोन में सेम ही Apple G P U four core graphics देखने को मिलता है। चिपसेट की बात करें तो iPhone thirteen mini में एप्पल बायोनिक और iPhone twelve pro max में एप्पल बायोनिक मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही छः गीगाबाइट छः गीगाबाइट छः गीगाबाइट की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट, दो सौ छप्पन गीगाबाइट, पाँच सौ बारह गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो iPhone thirteen mini में आई ओ एस वी पंद्रह जबकि iPhone twelve pro max में आई ओ एस वी चौदह देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो iPhone thirteen mini में पाँच कलर्स जबकि iPhone twelve pro max में चार कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो iPhone thirteen mini में तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उनहत्तर हज़ार नौ सौ रुपीस, छह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उन्यासी हज़ार नौ सौ रुपीस, छह गीगाबाइट रैम पाँच सौ बारह गीगाबाइट स्टोरेज के साथ निन्यानवे हज़ार नौ सौ रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें iPhone twelve pro max की तो उसमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ एक लाख चौबीस हज़ार सात सौ रुपीस, छह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ एक लाख बत्तीस हज़ार दो सौ रुपीस, छह गीगाबाइट रैम पाँच सौ बारह गीगाबाइट स्टोरेज के साथ एक लाख पचपन हज़ार नौ सौ रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो दोनों फ़ोन में पाँच फ़ायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Apple iPhone twelve है जो कि सत्तर हज़ार नौ सौ रुपये में मिलता है। दूसरा Apple iPhone twelve mini है जो कि अट्ठावन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा Samsung Galaxy Z Flip three है जो कि अट्ठासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Z Flip three है।
जो कि चौरासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।